नमस्कर दोस्तों, फोर डिवाइन में आप सभी का स्वागत है, आसा करती हूँ आप सब अच्छे होंगी फ्रेंट्स, आज मैं आप लोग के साथ आलू और अंडे से बने बहुत ही टेस्टीक रेसिपी से एर करूँगी एक बड़ आप मेरे तरीके से रेसिपी को बना के जरूर देखेगा, खाने में आपको बहुत ही जादा टेस्टी लगेगा तो चले शुरू करते आज के रेसिपी और आज के लाइक का गोल लगते थाउजन आज के रेसिपी के लिए मैंने यहाँ पे तीन मीड Irae साइज के आलू को बॉल करके आलू को मैंने चे से साथ मिनिट के लिए बॉयल कर लिया और आलू को इस तरीके से थोड़ा सा बड़े-बड़े के टुक्रों में काट लेंगे लिया मैंने यहां पे 5 उबले हुए अंडे, तो चलिए शुरू करते, उसे पहले पैन में हम ले लेंगे तेल, तेल जैसे हमारा गर्म हो जाए, डालेंगे 2-3 पिंच हल्दी, और 1 पोर्ट चम्मस डालेंगे हम कस्मिरी रेट चिली पाउडर, गैस का फ्लेम हम लोपे रखेंगे और अंडे डाल के हम फ्राइ कर लेंगे, एक मिनिट के लिए, हलका अंडे का कलर बस हमें चेंज करना है, अंडे का कलर हलका चेंज जैसी हो जाए हम निकाल लेंगे, और इसी तेल में अब हम आलू डाल के फ्राइ करेंगे, चार से पांच मिनित के लिए आलू को फ्राइ कर लेंगे, कलर चेंज हो जाने तक और आलू हमारा 50% पहले सी सॉफ्ट है, तो उतना आपको आलू को बोईल कर लेना है और मैंने यहां पे 5 अंडे लिया है, और अंडे आलू अपकने जुरत की साब से कमिया जादा कर लिजेगा चार से पांच मिनित के लिए आलू को भी फ्राइ कर लिया है, और आप देख सकते हो आलू का कलर अच्छी से चेंज हो गया है, निकाल लेंगे हम अब हम इसी तेल में डालेंगे दो छोटी लाइची, एक टुकरा दाल चिनी के, एक तेज पत्ते को दो टुकरा करके डाल देंगे, और साथी डालेंगे एक सुखी लाल मिर्च एक चम्मच हम डालेंगे पाच पुरून, और सभी चीजों को हम पहले फ्राइच कर लेंगे पाच पुरून जैसे अच्छे से चटक जाए, हम डाल देंगे यहाँ पे प्याज तो एक medium size के प्याज को थोटी थोटी टुकरो में काटके हम डाल देंगे और प्याज के color change हो जाने तर हम fry कर लेंगे अगर आपके पास पासफोरो ना हो तब आप यहां पे जीरा डाल सकते हो प्याज के color जैसी change हो जाए हम डाल देंगे एक चम्माच अधरक लेशन का paste साइज के टमाटर को छोटे-छोटे चुक्रों में काटके डालेंगे एक चम्माज कस्मीरी डेट चिली पाउडर आधा चम्माज फल्दी एक चम्माज जीरा पाउडर आधा चम्माज धन्या पाउडर नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और मसाले को तब तक भुनेंगे जब जैसे हमारा यह मसाले अच्छे से भून जाए और टमाटर हल्का सौट हो जाए हम डालेंगे यहाँ पर दो चम्माज दई ड़ालने के बाद एक निट के लिए और मसाले को भून लेंगे हम आधा चम्माज गरम मसाला डाल देंगे, साथी डालेंगे एक चम्माज कचुरी में थी अच्छे से मसाले हमारा भून चुका है, डाल देंगे हम टाई की हुए अंडे और आलू दो मिनिट मसाली के साथ मेक्स करते हुए अच्छे से बूनेंगे, फिर हम डालेंगे यहाँ पर पाले अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो फ्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजएगा और अपने दोस्तों में मेरी रेसिपी को जादा से जादा से जादा सेयर भी कीजिएगा और आज की रेसिपी घर पे ट्राइ करते हो तो मुझे कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताईएगा कि आप लोगों को कैसा लगा आलू और अंडे अच्छे से मसाले के साथ हमारा भून चुका है अब हम डाल देंगे यहां पर एक काप पानी साथ से आठ मिनिट हम मेडियम फ्लेंग में धक्के पकाएंगे जब तक आलू हमारा पूरी तरीके से सौप्ट ना हो जाए सी ग्रेवी में बॉयल आजाए पैन को कॉबर कर देंगे आप 6-7 मिनिट के लिए गैस कपले मीडियम पिकरेंगे 6-7 मिनिट हो गए और आलू अच्चे से हमारा सौप्ट हो गया है हम लास्ट में डालेंगे एक चम्माच घी घी डालना लेकिन अगर आपको ना डालना हो तो आप स्कीप कर सकते हो और साथ ही हम डालेंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा दनिया बस मेक्स करके हम ग्यास कपले म बंद कर देंगे हमारे तयारे बहुत ही टेस्टी आलू अंडे के जोल ये देखके जितना ज़ाद आपको टेस्टी लग है खाने में भी बहुत ही ज़ाद आपको टेस्टी लगेगा तो फिर एक बार आप मेरे तरीके से अंडे आलू के जोल बना के जरूर देखेगा और खाने के बाद थोड़ा सभी अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ भी सियर कीजेगा तो नेरे चीपी के साथ हम फिर से मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार